Welcome back नाजरीन, आइए गुफ्तगू का आगाज़ वहीं से करते हैं जहाँ से हमने छोड़ा था। जी तो रज़ाक साहब, आप बता रहे थे कि आप उस कि, कि, किसी को कर्जा कर्जा देकर शुरू करवाते हैं, प्लान प्रोजेक्ट शुरू करवाते हैं, कारोबार शुरू करवाते हैं, तो वो that person can always come back to you regarding any problem.
जी जी। ji.
किसी तरह की प्रॉब्लम हो, मुश्किल हो, वो आपके पास आके आ, आप उसको अपनी तजावीज़ देने के लिए तैयार हैं, उसकी हेल्प करने को तैयार हैं, एक्सेप्ट फाइनेंशियल मजीद कर।
एक्सेप्ट फाइनेंशियल हेल्प, मज़ीद कर्जे के लिए नहीं।
लेकिन सर ये आपने एक उसमें जो शराइत रखी हैं सिर्फ वो ये सिर्फ ये है कि उसने आके आपको हर महीने कौन सी चार चीज़ें हैं जो बतानी है?
जी, वो उसमें सिर्फ उनकी बेहतरी के लिए है, हमारा उसमें ज़ाती कोई इंटरेस्ट नहीं है, इस पे कोई मजबूरी भी नहीं है।
हम्म अच्छा।
अगर वो कर देंगे तो उनकी मेहरबानी है और उनकी अपनी इस्लाह इसमें होगी।
हम्म
आमदनी क्या है उसकी पूरे महीने में और ख़र्चा क्या है, लेना क्या है, देना क्या है, ये बड़ी चार सिंपल सी चीज़ें हैं। और मेरे ख्याल में हमारे जो मतलब बुजुर्गान बुज़ुर्ग भी हैं वो भी कारोबार मेरे ख्याल इसी तरह से करते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि ये बंदे जो हैं एक डायरी मेंटेन कर लें जिसमें डेली रोज़ नामचा जिस तरह होता है, कैश कितना आया कितना चला गया, लेना क्या है देना क्या है। अगर डेली बेस पे करेंगे तो महीने के आखिर में उसको ले, मतलब जमा करना आसान हो जाएगा। अगर वो नहीं करेंगे तो उनके लिए ख़ुद परेशानी होगी। और इसके अलावा ये बड़ी मैं मतलब है शिद्दत से ये रिक्वेस्ट करूँगा कि जो भी हज़रात कारोबार कर रहे हैं इसमें ज़ाती मामलात को और कारोबारी मामलात को अलग रखें।
हम्म हम्म हम्म
ये नहीं है कि अपने भाई बहनों को चचा मामा फुफा ताया को उधार देना शुरू कर दें तो वापस ही कभी नहीं आएगा, या किसी को अपने कारोबार में शरीक बना लें।
हम्म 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 हाँ हाँ
कारोबार में शरीक मेरे ख्याल में सिर्फ कमर्शियल बेस पे बनना चाहिए।
हाँ
रिश्तेदार और दोस्तों को अगर ना शरीक करें तो ये इसलिए बेहतर है क्योंकि आप रिश्तेदार शरीक को अपने किसी बंदे को जिसे बेतकल्फ़ी है खुल के बात नहीं कर सकते, उससे कमर्शियल बात नहीं कर सकते, दिल प्रोफेशनल नहीं रहता।
हम्म हाँ। प्रोफेशनलिज्म नहीं रहता। ठीक ठीक ठीक
तो पर ज़ाती मामलात को अलग रखना है, कमर्शियल मामलात को अलग रखना है।
ठीक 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 ठीक।
जी
लेकिन अब रज़ाक साहब मुझे याद पड़ता है कि आप इस हवाले से, आप रिश्तेदारों के हवाले से एक बड़ी अच्छी बात कहते हैं कि जिस शख्स के पास सरमाया नहीं, उसका पहला जो पॉइंट जहाँ पे वो तकिया है, वो पहला तकिया ही उसका रिश्तेदार है।
जी जी, ये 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 मेरे ख्याल में ये आप उस हवाले से बात करें कि सरमाया अगर कम है, पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार, पचास हज़ार कम है, तो उसको बढ़ाने के क्या तरीके हैं।
अच्छा अच्छा।
तो मेरे ख्याल में या मेरी दानिश में इस वक्त हर बंदा एक फ़र्द जो है पचास बंदों की फैमिली में मुश्तमिल है, एक्सटेंडेड फैमिली, माँ बाप बहन भाई चाचा फूफा ताया, ये सारी एक एक फैमिली, यूनाइटेड फैमिली बन जाती है।
जी। जी। जी
अगर आप इंटीरियर में जाएं तो ये सब यही लोग बनते हैं, ठीक है ना।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
अब उसमें से देखें कि जो लोग उसमें कुछ खुशहाल हैं या फारूल बाल हैं, जिनके पास कुछ पैसा सरमाया है, पहले तो अपनी बहन भाइयों से कांटेक्ट करेगा, भाभी होगी, मामी होगी, जो करीब के लोग हैं, तो उनसे कहेगा पहले अपनी सेविंग होगी, फिर माँ बाप से बात करेगा, फिर बहन भाइयों से बात करेगा।
हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल में अगर दस दस बीस बीस हज़ार के किस्म के शेयर लेके तो इस तरीके से पचास हज़ार से एक लाख तो बिला मुबालगा इकट्ठा कर सकता है। क्योंकि आपको याद होगा कि सेवेंटीज़ में, आप तो खैर बहुत छोटी होंगी या होंगी नहीं दुनिया में, कि जब ये लोग जाते थे मिडल ईस्ट में तो वीज़े के लिए पाँच पाँच लाख छः छः लाख रुपया दे के जाते थे और वो पूरा ख़ानदान पूरा जोर लगा के पाँच छः लाख एजेंट के हवाले करता था। कुछ खुशकिस्मत तो चले जाते थे, कुछ का पैसा जो था वो ज़ाया हो जाता था। तो इस तरीके से अगर वो कर लें तो ये तो एक बात है। वो फिर रिश्तेदार अजीज़ आपको अगर आपकी क्रेडिबिलिटी है, आपका एतमाद बन गया हुआ है, ज़रूर आपको पैसा देंगे। इसी तरह से जो बंदे आपको माल सप्लाई कर रहे हैं, मसलन किसी ने आपको कंप्यूटर पार्ट्स देने हैं, जो सप्लाई कर रहा है उसको आप अपना पोस्ट डेटेड चेक दे दें, वक्त पे उसका पैसा वापस कर दें, तो वो आपको मतलब है माल भी उधार दे देगा। तो इस तरीके से उसको अपने कारोबार को एक्सपेंड करने में काफ़ी मदद मिलेगी। इसमें मैं आप, आपको एक लतीफ़ा तो नहीं, एक्चुअल कोट है, ये एक टेक्सटाइल मिल थी, उसके मालिक थे, उन्होंने कोई कर्जा लिया था ओमान बैंक से, तो कोई आठ लाख की किस्त बनती थी महीने की, तो एक महीने में शायद उनके पास कोई सरमाया नहीं था इतना कि पैसे वापस कर सकते, तो उन्होंने अपनी होंडा एकॉर्ड गाड़ी बेच के वो किस्त अदा की। तो बैंक के मैनेजर ने आके उनसे कहा कि sir we salute you, you sold your car but you have bought the bank. आपने अपनी गाड़ी तो बेच दी लेकिन आपने बैंक को खरीद लिया एतमाद के ज़रिए से।
एतमाद के थ्रू, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो ये सबसे बड़ा फार्मूला है। अगर आपकी क्रेडिबिलिटी है, गुडविल है, साख है, आपके दोस्त भी आपको पैसा देंगे, रिश्तेदार भी देंगे, अजीज भी देंगे।
ठीक,
ये तो एक तरीका है सरमाया करने का।
ठीक है,
दूसरा तरीका फिर मैं कभी आपसे अर्ज करूंगा with a passage of time कि उनको आप एज शेयर होल्डर ले सकते हो, कारोबार में शामिल ना करें, लेकिन एज ए स्लीपिंग पार्टनर ले सकते हो कि जितना मेरा प्रॉफिट आएगा, अगर मेरा सरमाया एक लाख का है तो अगर आपने दस हज़ार इसमें दिया तो मैं आपको प्रॉफिट का सात परसेंट या दस परसेंट शेयर भी दे दूंगा।
हम्म हम्म ठीक,
तो अगर वो अल्लाह ताला बरकत डालता है और, और नेक नीयती से, ईमानदारी से उनका प्रॉफिट भी वापस करता है, इसमें मज़ीद बरकत पड़ेगी।
ठीक। और नाज़रीन को मैं यहाँ पर ये कहूँगी कि अगर आपको रिश्तेदारों से भी हेल्प नहीं मिलती, आपको स्लीपिंग पार्टनर भी नहीं मिल रहा, तो हम हैं ना, हम हाजिर हैं आपकी खिदमत के लिए।
जी।
अच्छा रज़ाक साहब, आप ये बताइए, मैं खुद ख़ातून हूँ और ख़ातून होने के नाते मेरा कंसर्न ख़वातीन से ही ज़्यादा है। आप ये बताइए कि आपके इस प्रोजेक्ट में ख़वातीन का क्या कितना आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। ख़वातीन को हम तो चाहते हैं आउट ऑफ वे सपोर्ट करना, लेकिन चूंकि हमारा ज़रा मुआशरा कुछ जकड़बंद मुआशरा है, हमें ख़ास तौर मेरे ख़्याल में एड्रेस करना चाहिए मर्द हज़रात को, जो फैमिली में मर्द हज़रात हैं, वो ख़वातीन के कफ़ील हैं, कफ़ालत उनकी करते हैं। हम ये नहीं चाह रहे कि ख़वातीन खुदा न खास्ता खुलेआम बाज़ारों में फिरें और Hum Hain Na के Program में शामिल हो जाएं या मर्दों के साथ आके बातचीत करें। वो अपने वालिद के साथ, भाई के साथ, मामू के साथ, चचा के साथ आके इसके बारे में मालूमात ले सकती हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ख़वातीन ख़ास तौर पे आपको पता है कि किस कदर हुनरमंद है, किस कदर इंटेलिजेंट है पाकिस्तान में। वो मेरे ख़्याल में फैमिली को सपोर्ट करने में बहुत ज़्यादा मददगार होंगी बनिस्बत नौजवानों के, क्योंकि नौजवानों के और बड़े मशागिल हैं, मतलब है कि निकल जाना अपने दोस्तों में, महफिलों में जाना, जिस तरीके से भी है। तो अगर किसी ख़ानदान ने अपनी माली हालात को बेहतर करना है तो ख़वातीन जो हुनरमंद हैं या हुनरमंद नया नहीं भी है लेकिन उनमें एक जज्बा है आगे बढ़ने का, तो वो ज़रूर हमसे आके राब्ता करें। हम उनको कई एक तरीके बताएंगे किस तरीके से वो अपनी कॉटेज इंडस्ट्री इस्टेब्लिश कर सकती हैं, किस तरीके से अपनी मसनूआत को मार्केट कर सकती हैं, और उसमें सरमाए का भी साथ है और इसके साथ साथ वो अपने जो मर्द हज़रात उनके ख़ानदान के हैं उनको भी साथ लेके चल सकती हैं। और सिर्फ प्रोटेक्शन की अगर बात है तो जिस तरह देखें ना, बच्ची 18-20 साल तक पढ़ाते हैं ना स्कूलों में, कॉलेजों में, तो कौन छोड़ने जाता है उनको, कौन लेने जाता है? भाई जाता होगा, मामू जाता है, चचा, फूफा, कोई वैगन जाती होगी। इसी तरीके से वो हमसाए में कोई बड़ा बूढ़ा होगा या वालदा ही साथ आ जाए, मतलब जिस तरीके से भी आना उन्होंने वैगन पे आना है, जिस तरीके से आना है, वो आके बातचीत करें और इसके बारे में मालूमात हासिल करें।
अच्छा अब्दुल रज़ाक साहब, ये बताइएगा कि कारोबार में अगर आपने कारोबार शुरू करवा दिया और कारोबार उन साहब ने या साहिबा ने शुरू भी कर लिया, अगर खुदा न खास्ता नुकसान होता है तो फिर उस सूरत में क्या एक्शन होगा?
उस सूरत में एक्शन हमारी तरफ से तो कोई नहीं होगा। सरमाया अगर चला गया तो अल्लाह करीम, उसको सिर्फ हम एक इन्वेस्टिगेट करके, तफ्तीश करके रिपोर्ट ही दे सकते हैं कि भी आपने किस जगह पे मार खाई है, मतलब क्या क्या उसके मतलब क्या रीज़न थी कारोबार के फेल होने में, कहाँ पे आपकी मतलब है मेहनत, कोशिश या आपकी जजमेंट ने आपको फेल किया, और कहाँ पे अल्लाह ताला की तरफ से मतलब है कोई चीज़ ऐसी आ गई। जैसे मतलब है अब आपने खोखा लिया, वहाँ पे सड़क बननी शुरू होगी, खोखा उड़ गया, तो आप क्या कर सकते हैं उसमें। लेकिन कुछ ऐसी चीज़ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कारोबार नॉर्मल, जैसे मैं आपको मिसाल दूं, जो एडवर्टाइजिंग एजेंसीज हैं या ट्रैवल एजेंसीज हैं, वो किस चीज़ से मार खाती हैं। ये मेरे पास कई दफ़ा बंदे इंटरव्यू के लिए आते हैं तो मैं उनसे पूछता हूँ कौन सी चीज़ आपके लिए ज़्यादा नुकसानदेह है, तो ये इसमें डेटर्स हैं उसके, जिन लोगों ने पैसा देना है। वो होता क्या है उसमें कि वो प्रॉपर उसको उसकी डॉक्यूमेंटेशन नहीं करते, प्रॉपर टाइम पे रिकवरी नहीं करते, काम करते चले जाते हैं, खर्चे रुकते नहीं हैं, उधर से रिकवरी नहीं आती, बिजनेस ठप हो जाता है। समझ आई कि नहीं? तो इस तरह से एक तो ये चीज़ है। दूसरी ये है कि जो मैं मेरी गुजारिश जो छोटे कारोबारी लोग हैं उनको मेरी बड़ी हम्बल सबमिशन ये होगी कि कारोबार को कैश बेसिस पर रखें तो ज़्यादा बेहतर है। तो कैश is the king. अगर आपका पच्चीस हज़ार सरमाया और आपने बीस हज़ार उधार दे दिया है तो आप कैसे आगे चलेंगे? आपको बाकी पैसा तो चाहिए ना दोबारा अपना स्टॉक लाने के लिए या पार्ट्स लाने के लिए या बाकी सामान लाने के लिए, ताकि आप आगे उसको चला सकें। तो कोशिश ये करें कि कैश के बारे में किसी से कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, को भाई तुम दो पैसे चीज़ सस्ती ले जाओ लेकिन मुझे कैश चाहिए, कैश दे ज़्यादा बेहतर है। और उसमें मतलब ये ना गुमान करें कि जी चेक दे दें, बंदा ठीक है, कस्में खा रहा है, मौलवी है और बड़ा ईमानदार है, उसने कभी झूठ नहीं बोला। ये कारोबार का मज़हब से और ये पारसा की परहेजगारी से कोई मतलब लेना देना नहीं है।
हाँ।
इसको बिल्कुल कारोबारी तरीके से डील करें और कैश is the king, ये याद रखें। छोटे सरमायादार को ख़ास तौर पे ये मेरी गुजारिश होगी कि कैश में डील करें ज़्यादा बेहतर होगा। आपके हाथ में पैसा है, कल को आप दूसरा भी काम शुरू कर सकते हैं।
अच्छा रज़ाक साहब, हमें बहुत सी ईमेल्स और बहुत से मैसेजेस इस बारे में आए हैं कि हम अभी जो ऑनगोइंग पाकिस्तान में एनर्जी क्राइसिस है उस हवाले से भी आपसे कुछ कमेंट लिया जाए, आपसे कुछ बात की जाए।
एनर्जी क्राइसिस इस Program में हम तो कारोबार, अच्छा आप हम, मैं समझ गया हूँ क्योंकि उससे कारोबार तबाह हो रहे हैं।
सर, हमें अब बेतहाशा ईमेल्स <laughs> बिल्कुल, हाँ जी, एक तरह से ये भी लिंक है, बिल्कुल।
बिल्कुल आपने ठीक कहा, बिल्कुल आपने ठीक कहा। एनर्जी क्राइसिस तो इन्होंने मेरे ख्याल में एक फिनोमेना बना दिया, इसमें मैंने तो काफ़ी रिसर्च भी की है और आर्टिकल्स भी लिखे हैं। असल में सादिया बीबी, I am sorry, ये कोई मसला नहीं है, सिर्फ मिसमैनेजमेंट ऑफ रिसोर्सेज है। बीस हज़ार से बाईस हज़ार किलोवाट मेगा, मेगा, मेगावाट जो हमारी कैपेसिटी है प्रोड्यूस करने की, जो आईपीपीज हमने यहाँ पे लिए हैं, उनकी कैपेसिटी बाईस हज़ार, बीस से बाईस हज़ार मेगावाट है, ठीक है। हमारी डिमांड अठारह हज़ार है, लेकिन अनफॉर्चुनेट प्रोडक्शन हमारी चौदह हज़ार है।
अच्छा।
अच्छा, आप कहेंगे ये क्या माजरा क्या है?
हाँ, हाँ।
मसला ये है कि वो जो कंपनियां प्रोड्यूस कर रही हैं उनको पैसे वक्त पे नहीं मिलते उनके इनपुट के लिए, जैसे उनका तेल है, बाकी चीज़, उनकी बिजली जो है, तेल तो नहीं, तेल तो पीएसओ से लेते हैं, बिजली जो वो प्रोड्यूस करते हैं उसके लिए गवर्नमेंट उनको पैसे देती है, वो लेके तो वो उसमें सारे सिस्टम में डालती है, वो पैसे वक्त पे नहीं मिलते। जब उनको पैसे वक्त पे नहीं मिलते तो वो अपने जो क्रेडिटर हैं पीएसओ, उसको पैसे वक्त पे नहीं दे सकते। जब पीएसओ को पैसे वक्त पे नहीं मिलते उसको आगे जो रिफाइनरी तेल दे रही है वो नहीं देते। तो ये एक पूरे का पूरा सर्कल है जिसकी वजह से मतलब कई इंडस्ट्रियां तबाह हो गई। दस से पंद्रह हजार इंडस्ट्री बिल्कुल फ्लैट हो गई है पंजाब में ख़ास तौर पे, जिनको नहीं मिल रहा। दूसरा मसला ये है कि इसमें जो इन्फ्लुएंशियल लोग हैं या जो इदारे बहुत बड़े बड़े हैं वो बिल नहीं पे करते। मसलन आपने कई दफ़ा देखा होगा पाकिस्तान स्टील मिल का कई करोड़ का बिल नहीं पे किया गया, किसी हुकूमती इदारे का बिल पे नहीं किया गया, एक उसको कंट्रोल करने वाली बात है। तीसरा ये है कि जो फार फ्लंग एरियाज हैं लाइक इंटीरियर सिंध हो गया, बलूचिस्तान हो गया, इंटीरियर पंजाब के कुछ जागीरदार हो गए, वो बिल देने के मूड में नहीं है। और ख़ास तौर पे आपने कई एक चैनल पे Program देखे होंगे कि वो पुलिस के दफ्तर दिखाते हैं और सीधा उन्होंने कुंडा लगा के सारा लिया हुआ है और कई सालों से इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये भी ज़ाया होती है बिजली। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो ये बिजली की चोरी, ये हुकूमत रोक नहीं पा रही। ये तो एक तरफ है, ये तो इंटेंशनल हमारी मतलब है चीज़ें हैं जो हमारे कंट्रोल में नहीं है।
अच्छा रज़ाक साहब, ये आपने बहुत ही अहम इश्यूज़ की तरफ आपने निशानदेही की। अ, अभी फ़िलहाल हम एक ब्रेक लेना चाह रहे हैं और उसके बाद हम यहाँ पर से ही सिलसिला गुफ्तगू जारी रखते हैं।
जी जी प्लीज़ प्लीज़।
ये नाज़रीन, इस वक्त ब्रेक लीजिए, लेकिन please don't go away, stay with us.